स्वागत स्वल्डेम chỉलang नमश्कार दोस्तो आपका हमारे यूड्यूब चैनल के स्वागत सुखत हैं और साम देखने वाले ये मसीन के बारे में समज से और इसका डैमोंस्ट्रेशन भी आपको है powder form में convert कर सकते हैं तो दोस्तों यह है परवलाइजर ग्रेंडिंग मसीन और यहां पर हम सारी चीज़े one by one देखते हैं तो दोस्तों अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो हम इसमें देखने वाले हैं कि मसीन में क्या-क्या चीज़े हमें मिल रही है तो दोस्तों इस पार्ट को कहा जाता है होपर यहां से आप किसी भी माल को यहां पर आड़ कर सकते हैं जैसे कि इस पार्ट में आप देखेंगे दो होपर का एक section दिया हुआ है यहां पर आप माल डालेंगे तो यह completely भर जाएगा और यहां से भी आप control कर सकते हैं for example जैसे आप यह देख पाएंगे इसे control करेंगे तो यहां से माल जाएगा और जो कि यहां पर निकलेगा राइट तो दोस्तों यहां पर आपने एक 8 पीसा था टेस्टिंग मोड में वो कर चुके हैं और दोस्तों यहां पर आपने देखा और यहां पर दोस्तों आप देख पाएंगे यह 10 HP का मोटर और यहां पर बहुत ही heavy duty मोटर है यह जो कि 10 HP का मोटर है दोस्तों आपको यहां पर मिल लाएगा यहां पर आप देख पाएंगे यहां पर यह पुल्ली है और उसके उपर भी आप देख पाएंगे यह है छोटी तो दोस्तों यहां पर आपने देखा यहां पर यह चोटी पुल्ली है और दो बेल्ट भी आपको मसीन में मिल लाता है जो की हेवी ड्यूटी बेल्ट यहां पर आप देख पा रहे हैं तो दोस्तों यहां पर रहा यह पुल्ली और बेल्ट वगर आपको यहां पर मिल लाता है अभी दोस्तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यह बहुत ही गजप का सेक्षन है, यहां पर आप देख पाएंगे, जिसे यह ओईल कंट्रोल भी हम देख पाएंगे, यहां पर आपको दिख पा रहा होगा, यह है ओईल सेक्षन, अगर आपका ओईल बढ़ गया है या घड तो यहां से आप देख सकते हैं, जिसे आप देख पा रहा है, थोड़ा सा ओईल कम है, बटिस करीके से आप यहां पर इंडिकेट जान पाएंगे, ओईल भरा हुआ है कि नहीं, अगर ओईल खाली होने वाला होगा, तो आप इसली यहां से जानकर इसे फुल्फिल कर सकते है तो दोस्तो यह रहा हुआँ ओईल वाला सेक्शन और अभी आप ओईल कहां से डालेंगे, तो दोस्तो आप यहां पर देख सकते हैं, यह जो यहां पर आपको बोल्ट नजर आ रहा है, आपको इसको जश्ट खोल देना है, और ओईल इसके अंदर आप फिलप करेंगे, तो और यहां पर आप देख पाएंगे, इसकी मात्रा भी आप यहां पर देख पाएंगे, तो दोस्तो यह था ओईल वाला section, अभी दोस्तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, मसीन में और क्या-क्या चीज़े हैं, फिर दोस्तो आपको मसीन के साथ में दो कपड़े मिल लाते हैं, एक यह जो कपड़ा आपको दिख रहा है, यह कपड़ा है, खास यानि कि जो भी air वगएर होता है, air को manage करने के लिए यह वाला कपड़ा यूज होता है, और साथी साथ में दोस्तो आपको यहां पर second वाला एक कपड़ा दिख जा रहा है, यह वाला जो कपड़ा है, यहां आके रुपता है, तो दोस्तो यह मसीन के साथ में आपको दो कपड़े भी दिए जाते हैं, जिसे आप easily use कर सकते हैं, अभी दोस्तो मसीन के साथ में और क्या क्या चीज़े आपको मिल लाती है, तो दोस्तो आप यहां पर देख पाएंगे यह जालियां, जहां पर आप easily material को filter कर सकते हैं, तो यह पहली जाली है, और यहां पर आप देख पाएंगे यह दूसरी जाली है, इसमें little bit थोड़ा सा होल बड़ा है, और साथी साथ में दोस्तो यह तिसरी जाली आप देख सकते हैं, सारो का sizing और holes वगरा थोड़े बड़े हैं, और इसी प्रकार से यह छोट के अंदर लगाई हुई है, और साथी साथ में आपको यह जाली यहां पर दी जाती है, तो जिस मात्रा में और जिस size में आपको यहां पर आटा निकालना है, आप उस तरीके से इसे निकाल सकते हैं, साथी साथ में दोस्तो आपको यहां पर एक supporter मिल लाता है, machine के नीचे आपको यहां पर यह supporters मिल लाते हैं, जिससे के आपकी machine vibrate ना हूँ, जैसे आप देख सकते हैं, इस machine का यह जो section दिया हुआ है, वहां पर यह चीज़े लग जाती है, जिससे जहां तक आ जाता है vibrator आपकी machine को vibrate होने से बचाती है, ताकि आप यह चीज़े लगा सकते हैं, इसमें यह 4 vibrators भी आपको मिल लाते हैं, अपर दोस्तों मैं आपको chambers वगेरा दिखाने जा रहा हूँ, इसमें chamber किस प्रकार का दिया है, जहां पर हम आटा पीश सकते हैं, और साथी साथ में अधर चीज़े भी पीश सकते हैं, इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको simply इस तरीके से खोल देना है, जैसे आप खोलेंगे तो आपका chamber open हो जाएगा, यहां पर आटा पीशा हुआ है, तो आप देख सकते हैं, यहां पर material नजार आ रहा है, जैसे for example आप यहां पर देख पाएंगे, यह chamber में आटा यहां पर मिल रहा है, अभी दोस्तों इस साइड आपको नजर आ रहा है, इसके अंदर भी एक chamber available है, जो की आपको चार blade वाला मिल दाता है, तो फर्स chamber के अंदर आपको six blade मिल दाती, आप यहां पर देख सकता है, ऊपर तीन blade है और नीचे भी आपको तीन blade मिल दा रही है, और अंदर के side में आपको चार दूसरी blade मि आप grinding कर रहे हैं, उसकी quality बहुत ही fine and tune है, तो दोस्तों यह रहा वो चीज और यहां पर आप easily इसे बंद कर सकते हैं, simply आपको क्या करना है, इस तरीके से प्रेस करके आपको इस तरीके से बंद कर देना है, तो आपकी यह जो chamber है इस तरीके से lock लग जाएगा, तो दोस्तों यह था section जहाँ पर मैंने आपको machine समझाई किस तरीके से machine available है और क्या-क्या इसके features है, अब यह दोस्तों इस machine में क्या-क्या चीजे कर सकते हैं, वो चीजे मैं आपको जाहिद कर देता हूँ, साड़े 7 HP का motor, 10 HP का motor और 15 HP का motor मिल लाता है, तो दोस्तों जिस प्रकार के आपको motor अपग्रेड करना है आप कर सकते हैं, और currently जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, यह है 10 HP का motor, और अगर 10 HP motor की बात करें तो यहाँ पर आपका जो पिसाई का capacity है, वो है 120 kg से लेकर 140 kg तका आप Approx material यहाँ पर production निकाल सकते हैं, और अगर दोस्तों आप अगर साड़े 7 HP का motor लगाते हैं, तो उसके अंदर production आपको मिलेगा, AC kg से लेकर 100 kg तक का production capacity मिल जाएगा, तो दोस्तों साड़े 7 HP का अगर लगाते हैं तो यह होगा, और अगर दोस्तों 15 HP का motor लगाते हैं, तो Heavy Duty MS Fabrication में develop किया गया है, जो कि बहुत ही heavy material होता है, जिससे कि आपका machine long term चलने वाली machine बन जाए, और साथी साथ में आप इस machine को long term चला के अच्छा खासा रुप्या कमा सके, और दोस्तों गर हम बात करें तो यह machine का purpose यानि कि यह machine कहा कहा use होती है, उसके बारे में आपको बदा दिया जाए, तो दोस्तों यह machine है, आप इसे hotel purpose में use कर सकते है, restaurant में use कर सकते है, साथी साथ में अगर आपका catering का business है, तो आप यह catering में भी इसका use कर सकते हैं, और अगर दोस्तों आप masala industry वगेरा चालू करना चाहते हैं, तो दोस्तों आप इस machine के तुरू आसानी से मसाले का business भी start कर सकते है, और दोस्तों जैसे कि अगर आप बात करें, जिसे पार्मा के अंदर chemical industry आती है, अगर कोई chemical को अगर grinding करना है, तो वो साथी चीजे भी इस machine के तुरू आप आसानी से कर पाएंगे, और दोस्तों बात करें, किसी की प्रकार का जैसे छोटा लगोध अद्योग है, जहां पर पूडी वगेरा बनते हो, खाने की चीजे बनती हो, तो दोस्तों वहां पर भी आटे का बहुत ही ज्यादा useful चीजे होती है, जिसे piece कर बनाया जाता है, तो दोस्तों यहां पर वो machine अच्छा खासा production निकाल कर आपको profit में convert कर सकता है, तो दोस्तों यह था इसका production पार्ट जहां पर मैंने आपको बताया क्या क्या चीजे मिलती है, और दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि इस machine में आपको 2 blades मिलती है, इसमें 2 chamber कहा जाता है, एक blade है, जो कि 6 blade आपको मिल आती है, और अंदर आपको 4 blade दूसरी मिल लाएंगे, अच्छा अगर आप चाहें तो basin वगेरा भी पीस सकते हैं, इस machine में किसी भी प्रकार का जो आपको अनाज पीसना है, वो सारी चीजे आप इस machine में पीस सकते हैं, तो दोस्तों इस machine को बहुत ही heavy duty machine है, चलिए देखते हैं किस प्रकार से machine चलाया जाता है, और कैसे इसका production निकलता है, वो सारी चीजे में आपको दिखाता हूँ, ताकि दोस्तों आपको perfect idea है, stay tuned, तो दोस्तों अभी हम आपको जा रहे हैं आटा पीस के दिखाएंगे, कैसे आटा पीसा जाता है, ताकि दोस्तों आपको perfect idea है, तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ, तो यहां पर आप देख एम सिंगल फेस वाली मसीन होती है तो यह थ्री फेस वाली मसीन है जिसे अभी अम लोग यहां पर स्टार्ट करने जा रहे हैं और अभी दोस्तों इसका लेखने जा रहे है कि इस प्रकार से प्रोडक्शन निकाला जाता है झाल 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 झाल